हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 36 साइज़ का बैक नेक डिज़ाइन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी बोट नेक पर। तो अगर आप इस डिज़ाइन को अपने ब्लाउज़ के लिए बनाते हैं तो आप बोट नेक का मेज़रमेंट लीजिएगा। तो चलिए कटिंग शुरू करते हैं। मैं इसे 36 साइज़ के अकॉर्डिंग बना रही हूँ। सबसे पहले नीचे से एक लाइन ड्रॉ करके हमने कपड़े को सीधा कर लेना है और इसके बाद टोटल लेंथ लेनी है। तो टोटल लेंथ मैं रख रही हूँ साढ़े चौदह इंच, साढ़े तेरह लेंथ मुझे इसकी तैयार रखनी है। ऊपर की तरफ एक मार्किंग करेंगे और यहाँ पर हम शोल्डर का नाप लेंगे सात इंच पे। शोल्डर लिए हैं सात इंच, आर्म होल भी लेना है सात इंच। इस तरह से शोल्डर इन आर्म होल की मार्किंग कर लेनी है। अब देखिए चेस्ट का चौथा भाग लेंगे यहाँ पर हम। चेस्ट का चौथा भाग होगा नौ इंच और डेढ़ इंच बढ़ाया है एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए। मार्जिन आप चाहें तो दो इंच का भी ले सकते हैं। नीचे की तरफ लाइन को मिला देना है और वन इंच पे आर्म होल की गोलाई देनी है। हाफ इंच शोल्डर को डाउन रखना है इस तरह से। तो देखिए मैंने यहाँ पर मार्किंग कर ली है और इसके बाद हमें इसे कट करना है। तो बैक पार्ट को अस्तर अस्तर के ऊपर हमने कट कर लेना है इस तरह से। तो देखिए अस्तर के ऊपर मैंने इसका कटिंग कर लिया है। अब इसे मेन फैब्रिक पर रखकर कट कर लेना है। मेन फैब्रिक पर भी मैंने इसका कटिंग कर लिया है। अब लेना है गले का मेजरमेंट। गले की जो विड्थ है वो रखी है मैंने देखिए यहाँ पर चार इंच की, फोर इंच ली है गले की चौड़ाई और गले की लंबाई ली है मैंने यहाँ पर ग्यारह इंच। नीचे से गले की चौड़ाई ली है मैंने साढ़े चार इंच। गले की लंबाई और नीचे से जो चौड़ाई है वो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं। चौकोर हमने यहाँ पर एक बॉक्स जैसा शेप बना लेना है और साढ़े तीन इंच पे हमें एक छोटा गला यहाँ पर ड्रॉ करना है। तो इस तरह से देखिए मैंने गले का शेप यहाँ पर बना लिया है और नीचे की तरफ हमें ये डिज़ाइन बनानी है। तो इस तरह से देखिए हल्के हल्के हाथों से हमें गले का शेप यहाँ पर बना लेना है। अच्छे से शेप को बना लेने के बाद ही इसे कट करना है। अगर एक बार में शेप बराबर नहीं आता है तो आप दोबारा से मार्किंग कर सकते हैं। ये देखिए प्रॉपर गले का शेप मैंने अच्छे से यहाँ पर ड्रॉ कर लिया है और अब हम इसे कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर गले की कटिंग कर ली है और इसके बाद मैंने लिया है पेपर पेस्टिंग। पेपर पेस्टिंग को डबल करते हुए नीचे की तरफ रख लेना है और यहाँ पर देखिए गले की जो मार्किंग है वो कर लेंगे। तो एज it is गले को यहाँ पर ड्रॉ करेंगे इस तरह से।
ये देखिए, मैंने गले की मार्किंग कर ली है और इसके बाद हमें बाहर की तरफ से इसे एक इंच बढ़ाते हुए कटिंग करना है। पेपर पेस्टिंग को एक इंच हमें विड्थ में बढ़ा लेना है और इस तरह से कट कर लेना है। पेस्टिंग को कट करने के बाद अस्तर का एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है और उसके ऊपर इसे अटैच कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर सिलाई लगाएंगे तो इस तरह से हमें सिलाई लगानी है। सबसे पहले ऊपर वाले नेक पर मैंने सिलाई लगाई है और फिर इसके बाद नीचे वाले नेक पर भी सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लेंगे। गले पर सिलाई लगाने के बाद बाहर की तरफ सिलाई लगानी है, हाथ से कपड़े को फिनिशिंग करते हुए। ये देखिए, सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है और सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। तो बाहर की तरफ जितना भी कपड़ा एक्स्ट्रा है इसे कट करके निकाल देना है। बीच में नेक के यहाँ से भी हमने फैब्रिक को कट कर लेना है और गले के ऊपर का जो पॉइंट है ये मैंने अभी कटिंग नहीं किया है, इसे मैं सिलाई के साथ ही बनाऊंगी, उसके बाद कट करेंगे। तो अब हमें देखिए पेपर पेस्टिंग वाले पार्ट को तैयार करना है। आप चाहें तो पेस्टिंग को यहाँ पर देखिए प्रेस से चिपका कर भी कपड़े के ऊपर अटैच कर सकते हैं। मैं यहाँ पर सिलाई लगाकर अटैच कर रही हूँ इसे। चारों तरफ से सिलाई लगा लेने के बाद हमने एक्स्ट्रा कपड़ा कट करना है। साइड में थोड़ा कपड़ा रहने देंगे इसे फोल्ड करने के लिए। तो देखिए फैब्रिक को मैंने कट कर दिया है और फोल्ड करने से पहले छोटे-छोटे कट हमें यहाँ पर लगा लेनी है, जिससे कि कपड़ा आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाए। पूरे फैब्रिक को हमने फोल्ड करके यहाँ पर नेक के पैटर्न को तैयार कर लेना है। ये देखिए पैटर्न मैंने तैयार कर लिया है। अब इसे पलट करके इस तरह से रख लेंगे और जो हमारा बैक पार्ट है इसे हमने इस तरह से इसके ऊपर रख लेना है। अस्तर वाला भाग ऊपर की तरफ रहेगा और दोनों तरफ अच्छे से पिन के साथ हमने इसे अटैच कर लेना है। अब देखिए यहाँ पर सिलाई लगानी है तो एक पैर का मार्जिन लेते हुए अच्छे से फिनिशिंग के साथ पूरे गले पर सिलाई लगाएंगे। और जो गले के यहाँ से हमने पॉइंट कट नहीं किया है उस पॉइंट के बीच में थोड़ा सा गैप आपको रखना होगा इसे कट करने के लिए।
ये देखिए, तो मैंने यहाँ पर सिलाई लगाकर इसे अटैच कर दिया है और इसके बाद हमें इसे कट कर लेना है। ऊपर वाला गला कट करेंगे, बीच में से इसे कट करके पूरे नेक को हमने अच्छे से फिनिशिंग कर लेना है। अब पूरे नेक पे आपको छोटे छोटे कट लगा देने हैं, जिससे कि नेक जो है वो अच्छे से फोल्ड हो जाए अंदर की तरफ। इस तरह से कट लगाएंगे थोड़ी थोड़ी दूरी पे। ध्यान रखिएगा सिलाई नहीं कटनी चाहिए। सिलाई के पास तक हमें कट लगा लेने हैं पूरे गले के पैटर्न पे। अब इस नेक को हमने पलट करके सीधा कर लेना है और दोनों तरफ के कॉर्नर्स अच्छे से बाहर की तरफ निकाल लेने हैं। गले को आप अंदर की तरफ करते हुए प्रेस करके भी अच्छे से फिनिशिंग दे सकते हैं या हाथों से भी फिनिशिंग दे सकते हैं। दोनों तरफ के कॉर्नर जो हैं हल्का सा आप कैंची से इसे प्रेस करेंगे तो ये बाहर की तरफ आ जाएंगे। कॉर्नर्स निकालने के बाद गले को फिनिशिंग देने के बाद हमें ऊपर की तरफ एक सिलाई यहाँ पर लगा देनी है इस तरह से। तो देखिए मेरा नेक बन के रेडी हो गया है। पूरे गले पर मैंने फिनिशिंग से सिलाई लगा ली है और इसके बाद हमें क्या करना है, सेंटर में एक छोटा कट लगाना है। सेंटर से कपड़े को फोल्ड करके यहाँ पर हमें प्लेट्स लगानी है। उससे पहले गले का जो पॉइंट है इसे हमें लॉक कर देना है। तो मैंने यहाँ पर एक पिन लगा दी है। इसके बाद हमें साढ़े तीन से चार इंच की लंबाई में यहाँ पर प्लेट्स अटैच कर लेनी है। नीचे की तरफ कमर पट्टी भी लगा लेंगे इस तरह से। एक सिलाई पट्टी को इस तरफ करते हुए पट्टी के ऊपर लगा लेनी है और कमर पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग के साथ लगा लेनी है। तो बैक पार्ट बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हमने इसका डिज़ाइन बनाना है। तो देखिए डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चौकोर कपड़े के पीस लिए हैं और इनकी लंबाई चौड़ाई है तीन इंच की। ये जो फैब्रिक के पीस मैंने लिए हैं इनकी लेंथ और विड्थ है थ्री इंच। इसे हमें ट्रायंगल शेप में फोल्ड करके तैयार कर लेना है। तो इसी तरह से देखिए और भी पैटर्न्स हमने तैयार कर लेने हैं। और ये जो डिज़ाइन है इसे आप थोड़ा ज़्यादा ही क्वांटिटी में तैयार कीजिएगा क्योंकि हमें पूरे नेक पे इसे लगाना है, तो ज़्यादा पैटर्न्स आप रेडी कीजिएगा ताकि ये कम ना पड़े। अब देखिए डिज़ाइन बनाने के लिए हमें दो पैटर्न्स लेने हैं और दोनों पैटर्न के जो कॉर्नर वाले पॉइंट हैं इसे सुई धागे से स्टिच कर देना है। सेम कलर का धागा आप लीजिएगा और यहाँ पर देखिए इसे लॉक करने के बाद आपको यहाँ पर एक मोती अटैच कर लेना है इस तरह से। छोटा या बड़ा मोती आप अपनी पसंद से ले सकते हैं। और मोती लगाने के बाद आपको फिर से इसे लॉक कर देना है ताकि ये निकले ना।
अच्छे से देखिए यहाँ पर नॉट लगा देंगे हम और इसी तरह से आपको दूसरे पैटर्न्स भी रेडी करने हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर सभी पैटर्न्स तैयार कर लिए हैं और एक एक पैटर्न को आपको यहाँ पर लगाना है गले के पास से और इसे लगाते समय आपको गैप बिल्कुल भी नहीं रखना है, पास पास में ही इसे अटैच करना है। ये देखिए इस तरह से पूरे नेक के ऊपर हमने ये पैटर्न से लगा लेने हैं। पूरे नेक के ऊपर देखिए मैंने ये पैटर्न्स अटैच कर लिए हैं। अब देखिए मैं नेक के ऊपर लगा रही हूँ मैं लेस, तो आप अपनी पसंद से अपने ब्लाउज़ के कलर कॉम्बिनेशन में यहाँ पर लेस अटैच कर सकते हैं। अगर आप इसे simple रखना चाहें तो simple भी रख सकते हैं। तो गले के ऊपर देखिए इस तरह से हमने लेस को यहाँ पर लगा लेना है। लेस के दूसरी किनारे पे भी सिलाई लगा लेनी है और यहाँ पर हमने डोरी भी अटैच कर देनी है। तो अच्छे से डोरी को यहाँ पर सेट कर देंगे, सिलाई लगाकर इसे लॉक कर देंगे और दूसरी तरफ भी हमने डोरी को अटैच कर देना है। तो इसी तरह से देखिए मेरा आज का ये नेक डिज़ाइन बन करके तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स आपको आज का मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।